Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं योजना मैगजीन, जो कि यहाँ पे अगस्त मंथ की है। तो जुलाई मंथ तक की कंप्लीट हो गई है। अगस्त मंथ की इस बार जो टॉपिक है वो है CULTURAL DIVERSITY। बहुत ही अच्छी इस बार की मैगजीन है क्योंकि इसमें आपका आर्ट एंड कल्चर का जो भी पोर्शन है ना, जितने भी न्यूज़ में रहे हैं या फिर जो भी आपको जानना चाहिए, हर एक, अ, पूरे राज्य के बारे में हम लोग देखने वाले हैं, यानी कि जम्मू से लेकर हम लोग तमिलनाडु तक, इवन नॉर्थ ईस्ट से लेकर हम लोग महाराष्ट्र गुजरात तक सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे हमारे यहाँ जो है ना हर जगह जाते हुए, यानी कि कहते हैं ना कि हर एक जगह जैसे ही आप जाते हो तो वहाँ पे आपकी जो है ना वाणी बदल जाती है, वहाँ की आपकी कुजिन बदल जाती है, वहाँ की लैंग्वेज बदल जाती है। तो इसी तरीके के हम लोग जो है हर एक कोश का यहाँ पे कल्चर देखने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये आपकी मैगजीन होने वाली है। प्लीज़ इसको ज़रूर रेफर कीजिएगा अगर आप लोग UPSC prelims 2020 की एग्जाम देने वाले हो या फिर इसके आगे भी देने वाले हो, तो ये, ये जो मैगजीन है ना CULTURAL DIVERSITY, आपके लिए बहुत ही अच्छा यहाँ पे आपको साबित होने वाला है। क्योंकि आप लोग आज तक अगर आर्ट एंड कल्चर को नहीं भी पढ़े हो या फिर अगर आप लोग को डर लगता है या फिर एक होता है ना कि काइंड ऑफ बोरिंग लगती है, बट ये मैगजीन बहुत इंटरेस्टिंग है। सीरियसली एक बार आप पढ़ के देखिएगा। और इससे पहले आप लोग को सारे कर, अ, सारे कंप्लीट देखने को मिलेंगे, हर एक मंथ की आपको यहाँ पे मिल जाएगी। कुछ बच्चे बोलते हैं कि मैम आप पूरे मैगजीन कंप्लीट नहीं करते हो। देखिए पूरे मैगजीन कंप्लीट करने की ज़रूरत है भी नहीं। आप लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हो ना, एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो ना, तो बस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ो। मैं वही आर्टिकल को यहाँ पर डिस्कस करती हूँ जो कि आपके एग्जाम के लिए, चाहे वो प्रीलिम्स हो, चाहे मेंस हो, चाहे इंटरव्यू हो, आपके लिए जो यूजफुल है मैं वो आर्टिकल लेकर आती हूँ। बाकी अगर आपको पूरे आर्ट-, पूरे मैगजीन पढ़नी है तो आप लोग खुद भी पढ़ सकते हो, क्योंकि मैं इसकी जो PDF है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर देती हूँ। Resource Point-UPSC के नाम से मेरे टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे जाकर जो है आप लोग आराम से, अ, PDF को लेकर अपना पढ़ सकते हो, अगर आप लोग को लगता है कि रेस्ट ऑफ द आर्टिकल्स को भी पढ़ना है तो। क्योंकि पूरी मैगजीन मैं पढ़ाने लगूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है, इसलिए मैं बेसिक चीज़ें को यहाँ पे कवर करती हूँ। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। एक बार इंडेक्स में मैं आपको दिखा देती हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक है यहाँ पे। आ, एक सेकेंड, अच्छा इसका इंडेक्स ही नहीं दिया गया है इस बार, कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ कि बहुत सारे यहाँ पे एक अच्छे अच्छे टॉपिक्स हैं। पहले तो आप लोगों को सारे म्यूज़िकल यहाँ पे आर्ट्स पता चलेंगे कि कौन-कौन से म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है, साथ ही साथ म्यूज़िक का क्या इंपॉर्टेंस है, उसके साथ ही हम लोग क्लासिकल म्यूज़िक देखने वाले हैं। साथ ही यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट की भी जितनी भी यहाँ पे फेस्टिवल है या फिर उनका खुद का कल्चर है अलग-अलग तरीके का, उनके बारे में देखेंगे। महाराष्ट्र के बारे में देखेंगे, डिफरेंट डिफरेंट जो आपका फोक डांस है, फोक म्यूज़िक है, उनके बारे में देखने वाले हैं। फिर उसके बाद हम लोग जो है आगे बढ़ेंगे और फिर उसके बाद बैम्बो के बारे में भी देखेंगे। और सबसे अच्छी इंटरेस्टिंग बात इस मैगजीन में इस बार ये है कि 10 यहाँ पे आपके जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन है। इट मीन्स कि जो न्यूज़ में आपका टॉपिक रहा है उसके बारे में कुछ क्वेश्चन है, तो 10 क्वेश्चन भी हम लोग at the end of this lesson वो भी सॉल्व करेंगे, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और कुछ स्कीम्स है उसके बारे में भी देख लेंगे। लास्ट में इंडिया चाइना रिलेशन के बारे में भी कुछ एक आर्टिकल दी गई है, उसके बारे में भी देख लेंगे। एक अलग एंगल बताया जा रहा है। तो ओवरऑल आपकी जो ये लेसन है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और जो इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे connecting culture, art and culture, जो कि आप लोग जानते हो कि बहुत ही अच्छा एक सेंस हमारे यहाँ एक पैदा करता है। हमारे यहाँ की अगर आप लोग देखोगे कि कल्चर एक ऐसी चीज़ है इंडिया की जिसमें कि आप लोग को एक डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें पता चलेगी, एक डिफरेंट नॉलेज पता चलेगा, एक डिफरेंट जो है लोगों की सेंस ऑफ जो हैप्पीनेस है वो देखने को मिलेगा। उनका अपना स्टाइल होता है कि वो किसी भी चीज़ को कैसे सेलिब्रेट करते हैं। फेस्टिवल आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, फोक सॉन्ग हो गया, फोक डांस हो गया, सब जगह की डिफरेंट होती है। तो जो इंडियन सोसाइटी की जो फैब्रिक है वो आपको वेरियस डांस फॉर्म में देखने को मिलेगा। म्यूज़िक है, आर्किटेक्चर है, फेस्टिवल है, विजुअल है, आर्ट्स है, फोक है, ट्रेडिशन है। तो इन सारे तरीके से आपको जो है यहाँ पे इंडियन सोसाइटीज़ देखने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें एक साथ क्या शो करती है कि हमारे सोसाइटी की जो आइडेंटिटी है उसको यहाँ पे शो करती है। इससे क्या है कि पीपल्स जो है बहुत सारे वेरियस आर्ट फॉर्म्स जो है उनके साथ कनेक्ट होते हैं, वो भी एक कल्चर आइडेंटिटी के जैसा। जैसे पुरानी लाइन कही गई है ना कि कोस कोस पर पानी बदले, चार कोस पे वानी। तो यही चीज़ हम लोग को देखने को मिलता है कि आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाओगे वैसे ही आपका जो है ना पानी भी बदल जाता है और वहाँ की वाणी भी बदल जाती है। इट मीन्स कि लैंग्वेज भी बदल जाता है। पानी कहने का मतलब है कि आपका वेशभूषा, वहाँ की कल्चर, सारी चीज़ें आपकी चेंज हो जाती है। बट एक सिमिलर डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगा जो कि बहुत तरीके के लिंग्विस्टिक पैटर्न में है। डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आपके लैंग्वेज देखने को मिलेंगे और जहाँ पे आपकी जिस तरीके की रिवर्स फ्लो करती है वहाँ पे आपको वैसे ही आपको रिवर रिवर्स की तरह जो है ना, जहाँ जहाँ रिवर्स जैसे आपकी फ्लो होते जाती है तो उसका नाम चेंज होते जाता है, वैसे ही हमारे हर एक भिन्न भिन्न स्टेट में जैसे ही आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाओगे हमारी लैंग्वेजेस भी चेंज हो जाती है। जैसे आप लोग गंगा को ही देखते हो कि इसको पद्मा कहते हैं, गंगा कहते हैं, यमुना कहते हैं, है कि नहीं? तो इतने सारे नाम से जाना जाता है जस्ट बिकॉज क्योंकि ये डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से डिफरेंट डिफरेंट जगहों से होकर गुजरती है। वही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। जो इस बार का आप देखोगे कि जो योजना यहाँ पे सेलिब्रेट किया जा रहा है, idea of India as a nation, जहाँ पे डिफरेंट कल्चर्स जो है यूनाइट होते हैं, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट आपके जोग्राफीज है, डिफरेंट डिफरेंट आपकी जगह पे देखने को मिलेगा कि लोग एक दूसरे से इंटरेक्ट होते हैं। तो इसी चीज़ को इस बार जो है इशूज़ को यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स है हमारे, उस इशूज़ को लेकर यहाँ पे योजना प्रस्तुत हुआ है। फिलोसफिकल नेचर्स देखते हैं कि हमारे इंडियन म्यूज़िक का क्या यहाँ पे नेचर है। इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक की अगर बात करें तो हमारे जो कंपोजिट कल्चर है उसको डेवलप करने में काफ़ी अच्छा इनका रोल रहा है। इसके अलावा आप देखोगे तो इंडियन क्लासिकल जो म्यूज़िक है ना, इसको यहाँ पे क्लासिकल जैसा टर्म यहाँ पे नोट किया जा रहा है। क्यों नोट किया जाना चाहिए? क्योंकि ये सिर्फ हमें ये सजेस्ट करता है कि एक स्टैंडर्ड कन्वेंशन है या फिर शास्त्र है। जो हम लोग इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक कहते हैं इसको हम लोग शास्त्र भी कह सकते हैं, कुछ हमारे टेक्सचुअल ट्रेडिशंस के हिसाब से। जो इंडियन नेम्स है ये म्यूज़िक का, उसको शास्त्रीय संगीत भी कहते हैं। समटाइम्स इसको हम लोग राग, राग संगीत, राग संगीत भी कहते हैं, ठीक है। राग जो कि यहाँ पे आपका centre of structure of this art form है। और यहाँ पे जो टर्म है क्लासिकल, ये आप लोग का बस ओल्ड स्टाइल को नहीं शो करता है, बट एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड को शो करता है जहाँ से ये एग्जिस्ट हुआ है। और आज के भी डेट में आपको देखने को मिलेगा कि वेस्टर्न ट्रेडिशन से ये एग्जिस्ट हुआ है, ठीक है।
इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक की बात करें, चाहे वो हिंदुस्तानी हो या कार्नेटिक हो, दो तरीके की आपको जो है क्लासिकल म्यूज़िक देखने को मिलेगा। एसेंशियली आपको देखने को मिलेगा कि इसमें स्पिरिचुअल कंपोनेंट होते हैं इसके अंदर। ये जो म्यूज़िक है इसमें बहुत सारे एक्सपीरियंसेस देखने को मिलेंगे जो कि लिसनर को ट्रांसपोर्ट करते हैं, यानी कि लिसनर्स जो है कभी यहाँ पे आप लोग हिंदुस्तानी सॉन्ग पसंद करते हो, कभी कार्नेटिक सॉन्ग पसंद करते हो, तो ये चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। भक्ति है जो हम लोग, आ, आपको मिला होगा लेसन भक्ति मूवमेंट का, तो उसमें भी आप लोग देखे होंगे कि ओल्ड टाइम से मिडेवल इंडिया से जो है भक्ति मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। तो भक्ति मूवमेंट्स में जो है ना सूफीज़ है, सूफीज़ है जो कि उनके पीछे एक अपने सॉन्ग के थ्रू, अपने म्यूज़िक के थ्रू जो है वो सारी चीज़ों को जो हमारे सोसाइटी में कूटनीतियाँ थी, जैसे कास्ट डिवीज़न था, क्लास डिवीज़न था, वीमेन की जो पोजीशन डे बाई डे बहुत ज़्यादा डिट्रॉइट हो रहे थे, इन सारे टॉपिक्स के ऊपर जो है वो बात करते थे। इन सारे टॉपिक्स को जो है वो यहाँ पे से इरेडिकेट करना चाहते थे हमारे सोसाइटी से, तो एक भक्ति मूवमेंट निकल कर आया था, ठीक है। इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक की वहीं अगर बात करें तो यहाँ पे एक लेजेंडरी पास्ट है, यानी कि म्यूज़िक आज के ही डेट से ये स्टार्ट नहीं है, हम लोग जब से इस धरती में आए हैं तब से एक म्यूज़िक ऐसे देखने को मिला होगा। और इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक का तो एक अपना ही पार्ट है, उनकी एक अपनी ही विशेषता है, उनका अपना ही एक गुण है, है कि नहीं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि बिस्मिल्लाह खान, कौन नहीं जानता है इनको, ये भरत रा-, ये आपका जो है भारत रत्न भी इनको मिला गया है। साथ ही साथ हरिप्रसाद चौरसिया, इनको कौन नहीं जानता है। तो ऐसे ऐसे भी कोई महान कलाकार हमारे यहाँ पे रह चुके हैं जो कि, अ, उनको उनके म्यूज़िक के जो उनका ट्रेंड था उनसे हम लोग पहचानते हैं, उनका जो म्यूज़िक का जो गुण था उन, उनसे हम लोग पहचानते हैं। तो इनके बारे में तो आपसे एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, बट अवेयरनेस आपके, आपको होना चाहिए इन सारी चीज़ों के बारे में। गुरु सिख, अ, गुरु शिष्य या फिर जो यहाँ पे आपका एक घराना ट्रेडिशन है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। गुरु शिष्य है, अ, परंपरा है, एक अनदर आपको क्रूशियल फीचर्स देखने को मिलेगा जो कि सारे क्लासिकल म्यूज़िक ट्रेडिशंस में कॉमन थे। बहुत सारे सेंचुरीज से जो है ना ये गुरु शिष्य ट्रांसमिशंस जो है वो आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी ज़्यादा पॉसिबल हुआ है कि इसको आगे लेकर चला जाए। लोग जो है अपने गुरु को जो है, जो गुरु है अपने शिष्य को इस तरीके की जो म्यूज़िकल आर्ट है उसको वो सिखाते थे ताकि कि ये आगे बढ़ते जाए, आगे आने वाले दिनों में भी लोग जो है इन चीज़ों को कंटिन्यू करें। ये जो, अ, म्यूज़िक का जो ट्रेडिशन था ये आगे दिनों में भी कंटिन्यू रहना चाहिए, इसलिए गुरु, गुरु शिष्य ट्रेडिशंस जो है ये हमेशा चलते रहा है। अगर हम लोग ओरिजिन और हिस्टोरिकल डेवलपमेंट की बात करें जो कि different form of Indian music है, तो जो इंडियन म्यूज़िक का ओरिजिन है वो हम लोग यहाँ पे वैदिक हाइम्स और मंत्रास में देखते थे कि जो मंत्र वगैरह होता था और वैदिक में जो आपके यहाँ पे हाइम्स थे उसमें हम लोग को देखने को मिला था। उसके बाद छांदोग्य जो उपनिषद है उसमें यहाँ पे सेवन स्टाइल ऑफ गान यानी कि यहाँ पे म्यूजिकल मोड्स के बारे में, साथ ही यहाँ पे स्वरा यानी कि इंपॉर्टेंस ऑफ स्वरा के बारे में यहाँ पे बताया गया है जो कि, अ, वैदिक मंत्र के बारे में, तो उसको भी एक सही तरीके से प्रोनाउंस करना चाहिए, एब्सोल्युटली एक्यूरेसी के साथ यहाँ पे प्रोनाउंस करना चाहिए। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पे देखने को मिला, यानी कि वैदिक पीरियड से ही हमारे यहाँ जो है, अ, इंडियन म्यूज़िक का ओरिजिन हुआ है। उसके बाद वे-, वैदिक एज के बाद से अगर हम लोग देखें तो नृत्य शास्त्र निकल कर आया, यानी one of the ancient most compendium on Indian art form. ये आप लोग को देखने को मिलेगा कि नाट्य शास्त्र जो ऑथर थे उनका कहना था कि जो सेज भारत मुनि है उनके द्वारा नाट्य नाट्य यानी कि थिएटर को यहाँ पे बनाया गया था और यहाँ पे कुछ स्पीच को इंटीग्रेट करके जो कि ऋग्वेद जो और उसके बाद जो सामवेद में म्यूज़िक था उससे एक्टिंग जो कि यजुर्वेद से लिया गया और इमोशन जो कि यहाँ पे अथर्ववेद से लिया गया, ठीक है। तो ये चार वेद है हमारे, तो ऋग्वेद से यहाँ पे स्पीच लिया गया, सामवेद से म्यूजिक लिया गया, यजुर्वेद से एक्टिंग लिया गया, अथर्ववेद से इमोशन लिया गया। इन चारों को यहाँ मर्ज करके जो है ना एक नृत्य यहाँ पे यानी कि थिएटर का क्रिएशन किया गया है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। फर्दर यहाँ पे आप लोग देखोगे कि गंधर्व जो वेद है उनको ट्रांजिशंस में यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूट मिला है। गंधर्व वेद कहने का मतलब है कि the Vedic science of music, this is again very important. ये सारे वर्ड्स को आप लोग को ध्यान में रखना है। फिर और अगर हम लोग यहाँ पे कुछ और बातें करें तो अर्लीस्ट रेफरेंस अगर हम लोग देखें रागास का, राग जिसको बोलते हैं, ओके, तो राग जो यूज़ किया गया है वो इंडियन आपके क्लासिकल म्यूज़िक में किया गया, जो कि बुद्धिस्ट के एक टेक्सचुअल सोर्सेज से ये पाया गया है। टेंथ सेंचुरी अगर मैन्यूस्क्रिप्ट देखें वो भी यहाँ पे चारी गीति का, इट मीन्स की परफॉर्मेंस सॉन्ग, तो ये तिब्बत से आया है और यहाँ पे एट सेंचुरी में आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे कुछ क्लासिकल म्यूज़िक राग भी पाया गया है, जैसे कि यहाँ पे भैरावी है, गुर्जारी है, तो ये सारे हैं कुछ various parts of Himalaya region में आपको देखने को मिलेगा जो इंडिया और नेपाल का है। और यहाँ पे महायाना, वज्रयाना बुद्धिज़्म ये प्रिवलेंट बहुत ज़्यादा थे इंडिया और नेपाल वाले रीजन में, तो वहाँ पे भी कुछ जो है ना इस तरीके की क्लासिकल म्यूज़िक देखने को मिली है। सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे प्रबंधा है, प्रबंध गान, ये आपका बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। ये जो वर्ड है ना प्रबंध, ये आपको देखने को मिलेगा कि वेल बाउंड यहाँ पे जो कंपोजिशन है उसको यहाँ पे शो किया जाता है। हर एक प्रबंध में ये कहा गया है कि जो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टिव था और बहुत सारे ईयर्स यहाँ पे ले लिया गया जिसके थ्रू इसमें आप मास्टर्स बन सकते हो। साथ ही साथ अगर हम लोग नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की बात करें तो यहाँ पे फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेंचुरी में काफ़ी एफर्ट्स लगाया गया था सेंट स्कॉलर जो कि वैष्णव ट्रेडिशंस था वहाँ पे, वहाँ पे भी बहुत अच्छे तरीके से इंडियन क्लासिकल जो यहाँ पे म्यूज़िक है वो लाया गया था। तो हर एक जगह का हम लोग देख लिए कि कैसे यहाँ पे इंडिकल क्लासिकल इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक जो है एक आपका सर्टेन पार्ट्स में ही नहीं कॉन्ट्रीब्यूटेड था, ये हमारे पूरे इंडिया में आपको फिफ्टीन सेंचुरी सिक्सटीन सेंचुरी तक देखने को मिला कि पूरा डिस्ट्रीब्यूट हो चुका था। सिक्किम्स की बात करें तो ये सिर्फ ओनली रिलीजन था जिसमें कि म्यूज़िक को as a chief mode of worship यानी कि जब पूजा करते हैं तो म्यूज़िक को इस्तेमाल किया जाता था। वहीं पोएटिक टीचिंग्स था गुरुज़ का जिसमें कि क्लासिकल म्यूज़िक्स वगैरह भी थे। तो इस तरीके से आप लोगों को पता चल गया कि हर एक जगह जो है या इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक जो है वो सिर्फ एक रीजन तक ही नहीं आपका सीमित था। साथ ही साथ आप देखोगे कि यहाँ पे सॉन्ग से ये जो इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक थे उससे प्लूरलिज्म और साथ ही साथ आपका जो यहाँ पे पर्टिकुलरिज्म है ना इसको दर्शाया गया है। प्लूरलिज्म कहने का मतलब है कि यहाँ पे एक कोई रिलीजन या फिर एक कम्युनिटी के लोग ही इसको फॉलो नहीं कर रहे थे। पूरे इंडिया में जितने डिफरेंट कम्युनिटी के लोग हैं, डिफरेंट आपके जो रिलीजन है, डिफरेंट यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के जो एज ग्रुप है उन सब के बीच में इसको जो है फैलाना था इंडियन म्यूज़िक जो था। साथ ही साथ पर्टिकुलरिज्म था, यानी कहने का मतलब है कि एक पर्टिकुलर आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि सारे गामा पा आपको देखने को मिलता है कि इस तरीके का जो इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक था वो एक पर्टिकुलर था जो कि सारे जगह ये, ये आपका निकल कर आया है। एक ख्याल म्यूज़िक भी है, इसकी भी इमरजेंस अगर हम लोग देखें तो ख्याल स्टाइल ऑफ हिंदुस्तानी म्यूज़िक है जो कि आपका सेवनटीन सेंचुरी में देखने को मिला कि ये भी काफ़ी ज़्यादा इमर्ज हो रहा था और मेनली ये मुगल एम्पायर के टाइम में ही देखने को मिला, ठीक है। तो थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा, इतना याद रखना इतना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी। उसके बाद रागमाला था, ये वर्चुअल आर्ट और क्लासिकल म्यूज़िक है। एक टिपिकल एग्जाम्पल देखने को मिलेगा जहाँ पे इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक को जो है ना वर्चुअल आर्ट और पोइट्री के साथ इसको जोड़ा गया था, जो कि यहाँ पे रागमाला का एवोल्यूशन हुआ। तो रागमाला हल्का फुल्का इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो unifying factor of Indian classical music है, प्योरिटी ऑफ स्वर, यानी कि जो स्वर हम लोग कहते हैं इसमें जो प्योरिटी है उसी के थ्रू जो है यूनिफाई करने की कुछ फैक्टर्स भी है। तो ये सारे वर्ड्स आप लोग को याद रखना है, चीज़ें आप लोग को याद रखनी है, बाकी और कुछ भी इसमें नहीं है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपका इंपॉर्टेंट हो। अब आते हैं और आगे देखते हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन में, यानी कि एक यूनिक आइडेंटिटी आपको नॉर्थ ईस्ट रीजन में देखने को मिलेगा। नॉर्थ ईस्ट रीजन में आपको देखने को मिलेगा कि जितने भी लोग हैं ना वो डिफरेंट डिफरेंट रीजन से आए हैं। यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि जो नेग्रिटोज़ है उनकी प्रेजेंस है यहाँ पे, साथ ही साथ जो है प्री ड्राविडियन जो लोग हैं, ड्राविडियन कहने का मतलब कि कुछ जो लोग साउथ से आए हैं, जैसे कि अफ्रीका वाले रीजन से जो आते हैं उनको हम लोग ड्राविडियन कहते हैं। तो ये जो प्री ड्राविडियन है यहाँ पे यूरेशियन है जो कि यूरो, यूरोप वगैरह कंट्री से आया है, ऑस्ट्रेलॉइड है जो कि ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन से आया है, मंगोलाइड है जो कि मंगोल वाले रीजन से आया है, अल्पाइन है, मेडिटेरियन है, इंडो आर्यन है, साथ ही इंडो सेशियन स्टॉक्स है। बहुत सारे आपको प्लेसेस देखने को मिलेंगे जैसे अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर है, और साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारी जगह के लोग आपको इन सारे यानी कि नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिलते हैं। तो प्रेजेंट टाइम में अगर हम लोग देखें तो सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग 4.54 करोड़ यहाँ पे पॉपुलेशन है, जिसमें कि आपके डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन है। मोस्ट कलरफुल यहाँ पे आपको इथनिक देखने को मिलेगा, लिंग्विस्टिक है, कल्चर डाइवर्सिटी है यहाँ पे, और साथ ही साथ डाइवर्स ह्यूमन रेसेस भी है। तो आपको पता ही है कि नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ ईस्टर्न जो रीजन है हमारा, जिसमें सेवन स्टेट आपको देखने को मिलेंगे, ये इसमें कौन कौन से हैं तो आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, ओके। तो ये सारे स्टेट है जो कि आपको देखने को मिलेगा। 68% से भी ज़्यादा अगर हम लोग इस पॉपुलेशन की बात करें तो ये आसाम में ही रहते हैं। इट मीन्स कि आसाम जो आपका एरिया है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है और पूरे नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो सबसे ज़्यादा लोग जो है वो आसाम वाले रीजन में रहते हैं। साथ ही इसके बाद अगर आप देखोगे तो सबसे कम जो है वो अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन में रहते हैं। और उसके बाद अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे कुछ कुछ वर्ड्स है उसको देखते हैं। जैसे कि अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है वो है सॉन्ग्स ऑफ शामन। तो सॉन्ग सॉन्ग्स ऑफ शमन की बात करें तो ये आपका डिफरेंट ट्राइब्स जो भी अरुणाचल प्रदेश में रहते हैं उनमें ये जो आपका शमन है ये काफ़ी ज़्यादा प्रिवलेंट है। हर एक ट्राइब जो कि अरुणाचल प्रदेश में उनका अपना खुद का टाइप है कि वो कैसे यहाँ पे रिचुअल एक्सपर्ट्स है कि कैसे वो यहाँ पे राइट सेक्रीफाइस जो भी विधि विधान है या फिर कोई सेक्रीफाइसेस है तो उसको वो कैसे परफॉर्म करते हैं। तो हर एक ट्राइब का अपना अलग अलग तरीके का जो है उनका रूल्स रेगुलेशन है। अरुणाचल प्रदेश में देखें तो बहुत तरीके के ट्राइब्स हैं। समन जो है मोस्टली यहाँ पे देखने को मिलेगा कि कम्युनिकेटर है, नेगोशिएटर है, हीलर है, रिचुअल स्पेशलिस्ट है, तो ये सारे हैं। But neither as a magician और नॉर ए मैजिस्टिक, यानी कि यहाँ पे मैजिशियन वगैरह, यहाँ पे मैजिशियन जो होते हैं जादूगर, वो वाले चीज़ यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ अगर देखें जो टानी पीपल है, यानी कि जो टानी ग्रुप के पीपल है, वो यहाँ पे इस एक्सपिरिट में जो है उनकी एग्जिस्टेंस भी देखने को मिलता है। तो ये याद रखिएगा सॉन्ग ऑफ सॉन्ग ऑफ जो समन है ये अरुणाचल प्रदेश से। इसके आगे अगर हम हम लोग देखें तो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश की बात बताई जा रही है। देखिए वैष्णवी वैष्णवीज़ में जो है ये आपका बहुत ज़्यादा प्रिवलेंट था असम में और मणिपुर में। साथ ही साथ मेजर अगर हम लोग यहाँ पे इंडिजिनियस फेथ अगर देखें तो डोंगी पोलो है जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, नियाम ट्री है जो कि मेघालय में है। तो अरुणाचल प्रदेश के में आप देखोगे कि बहुत ही ज़्यादा बुद्धिज़्म का प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है। मोनपा, ये डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स है। मोनपा यहाँ पे आपका शेडुक पेन, मेम्बा, काम्बा, ये ट्राइब्स है जो कि महायाना स्कूल जो है फॉलो करते हैं। वहीं अगर हम लोग बात करें खामती, सिंगपो, टांगशो, ये सब जो है ना थेड़ावाड़ा जो स्कूल है उसको फॉलो करते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा। साथ ही बिहू की बात करें जो कि आसाम में है, मोस्ट फेस्ट मोस्ट पॉपुलर इनका फेस्टिवल है। और साथ ही साथ जो आपका एग्रीगेरियन प्रैक्टिस किया जाता है ना, उसी की रूट्स यहाँ पे निकल कर आई है, यानी कि इसी को यहाँ पे बिहू जैसा फेस्टिवल आपका सेलिब्रेट किया जाता है। भोगाली बिहू जो है ये आपका सेलिब्रेशन है हार्वेस्ट का, जब फसलों की कटाई होती है तो उस समय जो है ये उसको सेलिब्रेट करते हैं, तो उसको यहाँ पे भोगाली बिहू कहते हैं। रोंगाली बिहू जो है ये आपका न्यू ईयर है, तो याद रखिएगा इस तरीके से पूछा जाता है। आर्ट एंड कल्चर की यही तो खासियत होती है कि आप लोग को टॉपिक्स याद रखना होगा, पॉइंट याद रखना होगा, तो प्लीज़ इसको नोट डाउन करते जाइए जो भी मैं बताते चल रही हूँ। आसाम के द्वारा यहाँ पे जो है कोंगाली बिहू भी ऑब्जर्व किया जाता है, जिसमें कि आप लोग देखोगे कि प्रेयर है, यानी कि अच्छे की अच्छी फसल हो उसके लिए ये लोग प्रेयर करते हैं। फसल की कटाई हो गई तो उसके बाद जो है ये लोग यहाँ पे बोगाली बिहू करते हैं। रोंगाली बिहू है जो कि उनका न्यू ईयर है। तो ये सारे आप लोग को याद रखना होगा क्योंकि यहाँ पे न्यूज़ में है, हम लोग पढ़ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछा जा सकता है। मेघालय की बात करें तो मेघालय में आप देखोगे कि खासीज जो होते हैं, खासी, जयंतिया, ये सारे मेघालय के ट्राइब्स हैं, तो उनके द्वारा जो है शड शुक मेंसिस ये सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं जंतिया की बात करें तो वो यहाँ पे जो है बेदिंग खाम और गारोज जो है वो वंगाला, ये अलग अलग तीनों जो ट्राइब है, यानी कि मेघालय के तीन ट्राइब्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासी, जंतिया और गारो। तो इनके द्वारा तीन तरीके का फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है, तो you should know about this. और मिजोरम में बात करें तो यहाँ पे आप लोग देखोगे कि थ्री फेस्टिवल होते हैं जो कि इस बार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। I am damn sure कि क्वेश्चन अगर फेस्टिवल से आएंगे तो ये वाले ज़रूर आएंगे। तो यहाँ पे है छपछूर छपछर कट और मीम कट और यहाँ पे पॉल कट। तो ये सब रिलेटेड है एग्रीकल्चर से। जब यहाँ पे मिजूज जो है ना चेराउस को परफॉर्म करते हैं, यानी कि अच्छा खासा जो है बैम्बो डांस होता है, उसी को यहाँ पे देखा गया है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे आदि कम्युनिटी रहते हैं जिनके द्वारा सोलुंग को यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है और यहाँ पे अपतानिस यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। फिर नेसिस यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं, नोक्याम, गोलाज यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं, मोपिन, मोनपास यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। एक सेकेंड, लोसार। तो ये सारे एग्रीकल्चर ही से रिलेटेड हैं। उसी तरीके से अगर नागालैंड ट्राइब की अगर हम लोग बात करें तो नागालैंड ट्राइब का यहाँ पे शेंकियाना है, अंगामी है, कोयांग है, एओ है, सीमा है, लोथा है, संगथम है। तो ये सारे ट्राइब्स कहाँ के हैं? तो नागालैंड के हैं। तो थोड़ा बहुत आप लोग को याद रखना होगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मणिपुर की अगर न्यू ईयर फेस्टिवल के बारे में बात करें तो ये है चेराबा, ओके, चेराइबा। और लाई हराइबा की बात करें तो ये आपका सेलिब्रेट किया जाता है सेलेन डेस्टी डीटी के लिए, जिसको यहाँ पे उमलंगई कहते हैं, ठीक है। सॉरी फॉर द प्रोनाउंसिएशन, इनकी जो प्रोनाउंसिएशन है, इनके जो वर्ड्स है कुछ ऐसे ही है जो कि मैं नहीं कंफर्टेबल फील कर पा रही हूँ बोलने में। दो डांस फॉर्म आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ ईस्ट का, एक तो मणिपुर से मणिपुरी है, आसाम से सतरिया है। तो ये दोनों जो है क्लासिकल डांस फॉर्म है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। एक यहाँ पे हम लोग देख रहे थे सोवा रिग्पा, सोवा रिग्पा, ठीक है। तो सोवा रिग्पा का क्या मतलब होता है कि जैसे हम लोग आयुर्वेद देख रहे थे मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, जब हम लोग विजन आई एस मैगजीन को डिस्कस करते तो उसमें हम लोग साइंस एंड टेक में देख रहे थे कि अभी जब कोरोना वायरस का टाइम है तो यहाँ पर बात निकल कर आई थी कि हम लोग को आयुष पर ध्यान देना चाहिए, आयुर्वेद में, योगा में, यूनानी में, सिद्धा में, होम्योपैथी में, नेचुरोपैथी में। तो उसी में एक आपका वर्ड जोड़ा गया था सोवा रिग्पा। तो सोवा रिग्पा मीन्स कि एक नॉलेज होता है जिसमें कि आपके कोई भी घाव है तो उसको कैसे हील किया जाए, ठीक है। और ये साइंस ऑफ हीलिंग कहते हैं इसको सोवा रिग्पा के बारे में। तो सोवा रिग्पा जो है एक भूती लैंग्वेज है, उससे ये निकल कर आया है। ये एंशिएंट आपका इंडियन मेडिकल सिस्टम है जो कि लॉर्ड बुद्धा के द्वारा जो है इसको प्रोपाउंड किया गया था। ये आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, इवन नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि वो लोग क्या है ना कि वो लोग के पास मेडिसिन उतना रिच नहीं हो पाता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग सोचते हैं कि आयुर्वेदिक चीज़ों पे या फिर इस तरीके की चीज़ों पे वो लोग रिलाय रहते हैं, जो कि एक नेचुरल मेडिकल आपको देखने को मिलेगा कि ट्रीटमेंट है, नेचुरल मेडिकल ट्रीटमेंट, ओके। तो ध्यान रखिएगा सोवा रिग्पा के बारे में, ये आपका जो है ना नेचुरोपैथी से रिलेटेड है। यहीं पे अगर हम लोग नेक्स्ट देखें तो एक और है मेघालय का, जिसको कि हम लोग रोंगखली कहते हैं। तो रोंगखली क्या है? रोंगखली या फिर टाइगर फेस्टिवल, ये एक रिलीजियस फेस्टिवल है जो कि यहाँ पे जो मेघालय के वॉर जंतिया रीजन में जो लोग रहते हैं ना, उनके द्वारा ये आपका सेलिब्रेट किया जाता है। वॉर जंतिया जो कि यहाँ पे आपके वेस्ट जंतिया के हिल में रहते हैं, तो उनके द्वारा जो है ये टाइगर फेस्टिवल। डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा कि रोंगखाली ये कहाँ का है या फिर रोंगखाली मतलब क्या होता है, तो ये टाइगर फेस्टिवल है, ये आपको याद रखना है।
तो ये टाइगर फेस्टिवल है कैसा? इसमें ये माना जाता है कि कोई भी अगर लोग जो है ना, अगर वो टाइगर को पकड़ लेते हैं विलेज में अगर वो टाइगर को पकड़ लेते हैं तो इसको यहाँ पे इस तरीके से जो है ना हमारा परफॉर्म किया जाता है, जिसको रोखली भी कहते हैं। चोकरी नागा फॉक सॉन्ग है, ये नागालैंड का है, ठीक है। नागा जहाँ पे भी आ जाए आप, नागा ट्राइब्स जो है नागालैंड में रहते हैं, तो ये आपके लिए ईजी हो जाएगा। चोकरी कम्युनिटी है जो कि यहाँ पे आपका नागा ट्राइब्स का जो है सब कम्युनिटी देखने को मिलेगा। छेंगसांग ट्राइब है जो कि पूरी तरह से छेंगसांग कल्चर रिसर्च सेंटर यहाँ पे सिचुएटेड हुआ है आपका नागालैंड में, तो ये भी याद रखिएगा। ये फोंग सॉन्ग है, चौकरी नागा फोंग सॉन्ग, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि नागालैंड का। इस तरीके से आपसे डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। नोट डाउन करते रहिए जितनी भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताते चल रही हूँ, ठीक है। आते ही ये सारी बातें तो मैं बता दी कि कौन कौन से है यहाँ पे आपके ट्राइब्स वगैरह, एक बार और देख लीजिए जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ पाओ। यहाँ पे देखिए द बोडो, राबा और दिमासा करबी लैंग्वेज जो है ये आसाम का है, गारो जो है मेघालय का है, कोक बोरोक जो है त्रिपुरा का है, और मोस्ट लैंग्वेज स्पोकन इन आप लोग अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर के हिल में आप देखोगे तो ये Tibeto Burman sub family of Sino Tibetan groups का है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत लैंग्वेज के बारे में आप लोग को याद रखना है, साथ ही इनके जो फोक डांस है, फोक आर्ट है, ये सब के बारे में तो ज़रूर आप लोग को ध्यान रखना है। मणिपुर में आप देखोगे तो चिराबो है जो कि मणिपुर की यहाँ पे न्यू ईयर फेस्टिवल है, लाई हराइबो है जो कि सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पे उमल गलई के लिए, और साथ ही साथ यहाँ पे होली फेस्टिवल भी है, साथ ही रथ यात्रा भी है जिसको कि यहाँ पे कांग चिंगबा भी कहते हैं। तो देखिए कुछ भी आप नहीं कर सकते, ये सारी चीज़ें आपको याद करना ही होगा। अब आते हैं नेक्स्ट बैम्बू के बारे में। थोड़ा बहुत बैम्बू के बारे में देख लीजिए कि यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन किस तरीके से जो है बैम्बू पे डिपेंडेंट होते हैं और रूरल इकॉनमी किस तरीके से रिजुविनेट हुआ है बैम्बू से। बैम्बू एक नेचुरल और हमारे यहाँ का रॉ मटेरियल है जिस जो कि काफ़ी अच्छा खासा रोल प्ले करता है कि कैसे हम लोग जो है ना यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बना सके और रूरल इकॉनमी भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होती है। एग्रीकल्चर सेक्टर में देखें या फिर इंडस्ट्रियल सेक्टर में देखें, bamboo plays a important role. ये मोस्ट इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्लांट है। साथ ही साथ आप देखोगे तो इसमें हाईएस्ट कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन होता है। कहने का मतलब है कि जो कार्बन आपके एटमॉस्फेयर में होता है, बैम्बू ट्री क्या करते हैं कि उस कार्बन को जो है ना वो अपनी तरफ खींचते हैं और अपने अंदर जो है वो एब्जॉर्ब करते हैं। इससे क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में कार्बन की मात्रा कम हो जाती है और इससे फिर क्या होगा कि हमारा जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो ये सारे काम काम यहाँ पे देखने को मिलता है। कोरोना वायरस जो एपिडेमिक था, इससे क्या हुआ ना कि ग्लोबल इकॉनमी तो बहुत ज़्यादा हिट हो गई है। जब हम ग्लोबल इकॉनमी के बारे में बात करते हैं तो आप समझ सकते हो कि पूरे ऑल ओवर द इकॉनमी यानी कि डेवलप्ड नेशन की भी इकॉनमी जो है बहुत ज़्यादा तरीके बहुत बुरी तरीके से हिट हुई है। चाहे चाहे हम लोग यहाँ पे यूके की बात करें, यूएस की बात करें, तो सबको यहाँ पे बहुत बुरे तरीके से हिट हुआ है। तो यहाँ पे रूरल इकॉनमी के बारे में आप लोग समझ सकते हो कि क्या पूरी कंडीशन हो चुकी होगी। तो इस बुरे कंडीशन में जो है ना यहाँ पे बैम्बो का बहुत अच्छा खासा रोल हुआ है। साथ ही मनरेगा की बात करें तो मनरेगा भी उतना खासा अच्छा खासा जो है इसमें अपॉर्चुनिटी नहीं था कि वो यहाँ पे जो है आ, लोगों को यहाँ पे काम प्रोवाइड कर सके। यहाँ पे मनरेगा के अंदर बेसिक चीज़ें आप यही देखोगे कि यहाँ पे जो अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं उन्हीं को उन्हीं को यहाँ पे काम दिया जाता है। तो उसके बाद आप देखोगे कि जो ऑथर है यानी कि प्राइम मिनिस्टर जो शेरपा है जी ट्वेंटी और जी सेवन के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारे कैबिनेट पोजीशन जो कि यूनियन मिनिस्ट्री में उनके द्वारा जो है देख सकते हो कि किस तरीके का काम यहाँ पे आपका किया गया है। यानी कि इस तरीके से जो है बैम्बो को बहुत ज़्यादा यहाँ पे तजब्बुद दी गई है, जिससे कि बैम्बो जो है ना एक सही तरीके से लोग इस्तेमाल करके अपना जो है दिनचर्या चला सकते हैं। बैम्बो का एक कल्चर लिंकेज भी है। पेना एक सिंगल स्ट्रिंग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, इस तरीके का आप लोग देख सकते हो। इसमें दो पार्ट होता है, जिसमें कि आपका जो है ना बैम्बो पोल से इसको बनाया जाता है। तो आप लोग सोच रहे हो कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाने में भी बैम्बो का बहुत अच्छा खासा इस्तेमाल होता है, तो इसलिए यहाँ पे इसका कल्चरल लिंक भी है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे केन एंड बैम्बो क्राफ्ट के बारे में कि क्या-क्या बैम्बो से बनाया जाता है, तो आप लोग मे बी यूज़ भी कर रहे हो और आप लोग इस चीज़ से अवेयर भी होंगे। जैसे कि डाला है तो ये डाला भी देख सकते हो। फिर यहाँ पे तुकुरी है जिसको कि बास्केट कहते हैं, टी गार्डन में ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। फिर फर्नीचर आप देखते हो, ये आप लोग का बैम्बो का फर्नीचर आप लोग भी यूज़ करते होंगे, घर पे बहुत ज़्यादा होता है। हैट भी देख सकते हो, ये तो बहुत खूबसूरत लगता है, one of my favourite. And विनोर आप देख सकते हो जिसको कुला कहते हैं, और ये भी बैम्बो का ही बना रहता है। मुरा है, ये इस तरीके का स्टूल आता है, तो ये भी आपका बैम्बो का है, जो कि एक्सटेंसिवली मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ये इसका इस्तेमाल होता है। फिर मैट वगैरह भी हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं, चलनी है, उसके बाद आपका यहाँ पे गोगोना है, अदर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि आपका बैम्बो का ही बन, बना रहता है। बांसुरी वगैरह आप लोग देखते हो, तो ये सारी चीज़ें जो है ना बैम्बो की ही बनी होती है। तो आप लोग समझ सकते हो कि बैम्बो का इस्तेमाल कितना लार्ज नंबर पर होता है। अगर हम लोग यहाँ पे।